हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। जैसा कि आप लोग पता है, हम आपके लिए बैक टू बैक क्लासेस लेकर के आ रहे हैं। तो आज की जो हमारी क्लास होने वाली है ये होगी बीए फ़र्स्ट ईयर के सेकंड सेमेस्टर की Geography का unit number second. Unit number second हम कंटिन्यू कर रहे हैं और आज का हमारा यूनिट नंबर सेकंड पर है day number four. Unit number second पर हमारी तीन वीडियोस बन चुकी हैं, अगर आपने नहीं देखी है तो प्लीज चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं, क्योंकि यूनिट नंबर सेकंड में हमको कई सारे टॉपिक्स कवर करने थे। जैसे कि यूनिट नंबर सेकंड का नाम है हमारा मानव और वातावरण के मध्य तथ्यात्मक संबंध, कि मानव और जो वातावरण है इसके बीच में क्या संबंध है, किस तरह के रिश्ते रहे हैं और आते हुए शुरुआत से लेकर के आज के टाइम पीरियड तक क्या-क्या चीजें चेंजेस हुए हैं, वो जो मान्यताएँ रही हैं मानव और वातावरण के कनेक्शन के लिए, मानव और वातावरण के एक दूसरे के डिपेंडेंसी को लेकर के, मानव और वातावरण के सामंजस्य को लेकर के, संबंधों को लेकर के जो कॉन्सेप्ट रहा है वो किस तरीके से चेंज होता रहा है, इवॉल्व होता रहा है। तो पहली वीडियो में हमने डिस्कस किया हुआ था मानव और वातावरण के बीच में क्या संबंध है। दूसरे वीडियो में हमने डिस्कस किया हुआ था नव निश्चयवाद को। तीसरे वीडियो में हमने निश्चयवाद या नियतिवाद को डिस्कस किया था। और आज जो हमारी चौथी वीडियो होने वाली है ना, ये होने वाली है संभववाद पर। संभववाद क्या है और वातावरण और मानव के बीच में संबंध क्या होगा अगर संभववाद हो जाए तो। तो जैसे जैसे टाइम बीतता गया, अभी आज से लगभग हंड्रेड ईयर्स पहले बीसवीं शताब्दी जब स्टार्ट हुई, तो बीसवीं शताब्दी से फ्रांस में ये चीजें डेवलप होनी स्टार्ट हुई, ये मान्यताएँ डेवलप होनी स्टार्ट हुई कि यार मनुष्य में भी अपनी कुछ शक्तियाँ हैं, मनुष्य भी चीजों में चेंज कर सकता है, बदलाव ला सकता है। क्योंकि तमाम सारी चीजों की खोज होने लगी, तमाम से नई नई चीजें आने लगी, मनुष्य अपने आस आसपास के समाज में थोड़े बहुत परिवर्तन लाने लगा। मतलब वो परिवर्तन ऐसे दिखने वाले परिवर्तन थे कि हाँ यार ये मनुष्य ने कर दिया है। तो धीरे धीरे ये परिवर्तन आता रहा और इस परिवर्तन से धीरे धीरे संभावना की जन्म हुई, संभववाद का जन्म हुआ कि यार हाँ कुछ चीजें हैं जिन पर मनुष्य काम कर सकता है। और धीरे धीरे ये बढ़ता गया और ये मान्यता आ गई कि हाँ मनुष्य बहुत कुछ बदल सकता है, बहुत कुछ चेंज कर सकता है और मानव एक तरीके से अपने पूरे लाइफ में अथक प्रयास करता रहता है चीजों को बदलने के लिए और उसमें वो सफल भी रहा है। अब इस चीज पर बात किया गया है कि एक टॉपिक जो इसमें सामने आपको देखने को मिलेगा जब ये संभावनावाद के बारे में आप पढ़ोगे, संभववाद के, कि कहीं अनिवार्यता नहीं है, हर जगह संभावनाएं हैं। मतलब कि इस पर बहुत ज्यादा ब्लास महोदय ने, डी ब्लास महोदय ने बहुत ज्यादा फोकस करते हुए, फेबरे महोदय ने इस पर बात किया हुआ है कि जो भी जगह आप इस दुनिया में देख रहे हो या जो भी कॉन्सेप्ट आज तक हमने समाज में पढ़ा हुआ था कि हाँ यार मानव निश्चयवाद में हमने पढ़ा कि मानव पूरी तरह से भूतल का उपज है, भूतल का दास है, उसी के हिसाब से काम करता है, ये कॉन्सेप्ट हमने देखा था। पर धीरे धीरे जैसे जैसे मनुष्य इवॉल्व होता गया वो कुछ ना कुछ चेंजेस करता रहा और उन चेंजेस को देख करके ये कहा गया कि कहीं भी अनिवार्यता नहीं है कि हाँ तुम्हें ऐसे ही रहना है। जब मनुष्य ने एक्सेप्ट किया था कि ठीक है यार अनिवार्यता है, हम तो कुछ नहीं कर सकते हैं, हम पृथ्वी के दास हैं, हमको इसी हिसाब से रहना है, तो उनके लिए वही चीज थी। लेकिन जैसे जैसे मनुष्य की बुद्धि का डेवलप हुआ, उसका विकास हुआ, उसकी समझ बढ़ी, तो उसने चीजों में परिवर्तन लाना स्टार्ट कर दिया, तो हमें संभावनाएं भी दिखने लग गई। तो वही कहा गया है कि कहीं भी अनिवार्यता नहीं है, हर जगह संभावनाएं हैं। डिपेंड ये करता है कि आपकी बुद्धि, आपका माइंडसेट, आपका एफर्ट किस लेवल का है, उस लेवल का आपको वहां से रिजल्ट मिलेगा।
अदरवाइज हर एक जगह पर संभावनाएं उपस्थित हैं। और इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश किया गया है कि पहले कुछ सभ्यताएं हुई इस दुनिया में, जैसे कि मिस्र की सभ्यता हो गई, इंडोनेशिया इंडियन सभ्यताएं हो गई, आपका जो हिंदुस्तान की हमारी सभ्यता रही है सिंधु घाटी सभ्यता, ऐसे दुनिया में बहुत सारी सभ्यताएं हुई हैं। और हर सभ्यता का अपना कुछ एक फेमस चीज होती थी, कोई फसल उगाते थे वो सभ्यता वाले और वो वहीं तक सीमित था। बट आज उस फसल को हर जगह पूरी दुनिया में इतने ज्यादा ब्रॉड लेवल पर फैला दिया गया है कि हर जगह हर एक चीज की उपलब्धि हो चुकी है, समझ रहे हैं। और उसमें भी नई नई चीजों का इजाद कर दिया गया है। जो पौधे आज से पहले इस दुनिया में कभी देखे ही नहीं गए हैं उन पौधों को भी डेवलप कर दिया गया है। दो पौधों का क्रॉस करवा के तीसरा नया वैरायटी ला करके सामने खड़ा कर दे रहे हैं, समझ रहे हैं। तो ये सारी चीजें जो परिवर्तन कर रहा है ये कौन कर रहा है? मानव कर रहा है ना। इसका मतलब मानव उन संभावनाओं का यूज करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकता है। तो ये कह देना कि मानव दास है पृथ्वी का, इट्स नॉट ओके. मानव दास नहीं है, मानव एक स्वामी की तरह अपने निर्णय लेकर के चीजों को बदल सकता है, चेंज कर सकता है, अपनी समझ, अपनी मेमोरी, अपने डेवलपमेंट, अपनी एफर्ट, अपने हौसलों से चीजों को बदलने की कोशिश कर सकता है। मानव तब तक हार नहीं मानता है या मानव तब तक जो है नियतिवाद या निश्चयवाद पर नहीं चलता है जब तक उसकी मौत ना हो जाए। जब तक वो जिंदा है प्रयास करता रहेगा, कुछ ना कुछ चेंज करने के लिए, कुछ ना कुछ बदलने के लिए वो पूरी कोशिश करेगा, पूरी एफर्ट लगाएगा। तो हर जगह पर अनिवार्यता नहीं है, संभावनाएं हैं आपके अपनी हिसाब से। मनुष्य ने धीरे धीरे, अब आज के टाइम पीरियड में टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, चीजें बदल रही है, समझ आ रही है, मशीनें आ गई हैं, बहुत सारी चीजें हैं। तो हम पृथ्वी में एक नेक्स्ट लेवल पर जो है चेंज ला पा रहे हैं जो कि पहले नहीं था। इसमें कहा गया है दूसरी चीज कि प्रकृति का स्थान सलाहकार जैसा है, उससे ज्यादा कुछ नहीं। जैसे हमारी लाइफ में कई बार कुछ सलाहकार जैसे लोग होते हैं, उनकी आ, क्या हैसियत होती है हमारी जिंदगी में, इतना ही कि वो हमें कुछ बता सके कि हाँ यार ऐसे ऐसे करोगे तो तुम्हारे लिए ठीक होगा, उतनी हैसियत है, उससे ज्यादा नहीं है। ऐसे ही प्रकृति को भी बताया गया है कि प्रकृति का स्थान केवल सलाहकार जैसा है कि हाँ यार आ, प्रकृति के अकॉर्डिंग करोगे तो तुम्हें थोड़ा सा आसानी होगा, जैसा प्रकृति चल रही है उसके हिसाब से जीना स्टार्ट करोगे थोड़ा स्मूथ रहेगा। लेकिन अगर उसके अगेंस्ट जाओगे या बदलाव करने जाओगे, चेंज करोगे, तो आपको टफनेस का सामना करना पड़ेगा, आपको एफर्ट ज्यादा लगाने पड़ेंगे। तो सलाहकार है उससे जैसा, उसके ज्यादा कुछ नहीं है। मनुष्य ने अपने एफर्ट के बल पर बहुत सारी चीजें क्रिएट की है, बहुत सारी नई चीजें, बहुत सारी नई अपॉर्चुनिटीज अपने लिए क्रिएट किया हुआ है। जैसे कि आप देखोगे मनुष्य ने कई सारी चीजों का निर्माण कर दिया है जो हमने कभी सोचा भी ना हो। मनुष्य ने जो हमारी प्रकृति है, हमारा वातावरण है, उसमें बहुत सारे अमूलचूल परिवर्तन किए हुए हैं। जैसे कि आप एक एग्जांपल ले सकते हो, मनुष्य ने नहरें बना दिया है। आप इसमें बड़ी बड़ी नहरों का एग्जाम्पल ले सकते हो, सुएज नहर हो गया, समझ रहे हैं? पनामा नहर हो गया। इसने मानव के आय, व्यय, हर एक चीज को बहुत जो है बदल के रख दिया। व्यापार का रास्ता, मनुष्य का आना जाना बदल करके रख दिया। मनुष्य ने आर्टिफिशियल पहाड़ क्रिएट कर दिए हैं, आर्टिफिशियल बैरियर्स बना दिए हैं, बैरियर्स को तोड़ दिया है, पहाड़ों को काट दिया है, बहुत सारी चीजें चेंज कर दिया है जो कि प्रकृति में था, प्रकृति के नेचुरल स्थिति को हटा दिया है। कहीं भी जो है पहाड़ क्रिएट करके बारिश करवा दिया जा रहा है, बहुत सारी चीजें चेंज हो रही हैं। तो मनुष्य ने वहां पर अपनी शक्ति यानी कि अपनी बुद्धि का यूज करके प्रकृति के की जो बेस्ट संभावनाएं हो सकती थी उन संभावनाओं का यूज कर रहा है मनुष्य। तो एक तरीके से मनुष्य अपने आप में क्या है, सलाहकार नहीं, प्रकृति सलाहकार है, बट मनुष्य अपने आप में प्रधान है, वो अपनी इच्छा अनुसार चीजें कर रहा है। अगली चीज है कि मनुष्य की चयन शक्ति प्रधान है। मतलब मनुष्य ने जो अगर सोचा, समझा, बुद्धि लगाई और उसके हिसाब से चूज कर लिया कुछ चीजें, तो वो उसके हिसाब से काम करता है। जैसे आप दक्षिणी गोलार्ध पर देख लो, दक्षिणी ध्रुव पे देख लो, लोग अच्छे अच्छे घर बना रहे हैं, मकान बना रहे हैं, अपने लिए अच्छी से अच्छी बेस्ट से बेस्ट फैसिलिटीज लेके आ रहे हैं, रहना, खाना, जीना, पीना, हर एक चीज की अपनी बेस्ट व्यवस्था कर रहे हैं। तो हर एक जगह पर लोग अपने हिसाब से काम कर रहे हैं। तो इंसान अपने चयन शक्ति के हिसाब से उसको पावर्स दिए गए हैं, उसकी एबिलिटीज है, और उस चयन शक्ति के हिसाब से वो अपना काम कर रहा होता है। तो मानव अपने आप में प्रधान है, मानव अपने आप में एक ऐसा जो है इन मतलब एक ऐसी उत्पत्ति है इस प्रकृति की, मानव मतलब आप समझ सकते हो, भगवान बोलो, आप प्रकृति बोलो, किसी की भी ऐसी उत्पत्ति है जिसके अंदर बहुत सारी पावर्स हैं, जिसके बिना किसी भी चीज की कोई वजूद का कोई मतलब नहीं है। अगर मनुष्य ही ना रहे, दुनिया में बहुत अच्छी अच्छी चीजें रहे, क्या फर्क पड़ता है, समझ रहे हैं? तो हर एक चीज की वैल्यू कहीं ना कहीं मानव से कनेक्टेड है। तो मानव किसी का दास नहीं है, गुलाम नहीं है। हाँ, जब तक वो अपनी बुद्धि नहीं लगाएगा, बस मान करके एक्सेप्ट कर लो तो तुम आज भी गुलाम हो, और एक्सेप्ट नहीं करो तो तुम गुलाम नहीं हो, तुम फ्री हो। आज भी अगर आप देखोगे अपनी कंट्री में बहुत सारे लोग गुलामों की जिंदगी जी रहे हैं, बहुत सारे लोग अपने बॉस की गुलामी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग अपने परिवार, फैमिली, रिलीजन, नेता, हर एक चीज की गुलामी में ही लगे हुए हैं। और कुछ लोग हैं जो इस गुलामी से हट करके भी अपनी जिंदगी जी रहे हैं। तो डिपेंड करता है हमारी बुद्धि किस लेवल पे चलती है। तो अगर हम इससे निष्कर्ष निकालें तो निष्कर्ष यही है कि मनुष्य अपने आप में प्रधान है अगर उसमें समझ और बुद्धि है तो। अगर वो अपनी समझ और बुद्धि का यूज करता है तो वो प्रकृति में अमूलचूल परिवर्तन ला सकता है और प्रकृति का किसी भी कतई तरीके से वो दास नहीं है। हाँ, अगर हम प्रकृति के साथ मेल करके चल सकें, इट्स ग्रेट, बहुत बढ़िया, क्योंकि प्रकृति के हिसाब से चलने में ही आगे हमारी लाइफ में भलाई है। समझ रहे हो? प्रकृति के अगेंस्ट भी मनुष्य जा सकता है अपनी बुद्धि, अपनी समझ का उपयोग करके। ओके, तो यह है संभववाद, मतलब कि हर जगह पे संभावनाएं हैं, कहीं भी अनिवार्यता नहीं है। आपकी समझ जिस लेवल पर, आपकी बुद्धि जिस लेवल पर, आपकी टेक्नोलॉजी जो आप जिस टाइम पीरियड बदल रहा है, वो चीजें जितनी जल्दी चेंज होंगी, जितने नए नए टेक्नोलॉजीज आएंगे, समाज बदलेगा, संभावनाएं बदलेंगी। अनिवार्यता जो हमें कहीं दिख रही थी वो संभावनाएं बदलती चली जा रही हैं। अनिवार्यता जैसे क्या बोल सकते हो, आप पृथ्वी छोड़ के नहीं जा सकते ना, पृथ्वी से बाहर कहाँ जाओगे, बट संभावनाएं ऐसी हुई, लोग चांद पर पहुंच गए, लोग मंगल पे पहुंच गए, समझ रहे हो, लोग जा रहे हैं, अंतरिक्ष में यात्राएं कर रहे हैं, सैटेलाइट्स लग रहे हैं, इंटरनेट चल रहा है, बहुत सारी चीजें चल रही हैं। तो ये संभावनाएं ही तो डेवलप हुई हैं जो कहीं किसी टाइम पर ये अनिवार्यता जैसी थी कि ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है, ऐसा कुछ कोई सोच भी नहीं सकता है, बट ये चीजें हुई। तो मनुष्य कहीं भी बाध्य नहीं है, उसकी अपनी बुद्धि है, अपनी समझ है, और उसके हिसाब से वो पृथ्वी को भी, अपनी प्रकृति को भी चेंज कर सकता है बहुत हद तक। ओके, तो ये संभववाद की धारणा रही थी। तो ये था हमारा आज का video. I hope video तुम्हें समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए तो please visit the channel. If you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर दीजिए। ओके मेरे दोस्त, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।